Rajiv Gandhi के Lakshadweep विजिट को लेकर कई तरह की बातें और भ्रम पैदा किए जाते हैं।
What Modi was referring to was a family holiday by then Prime Minister Rajiv Gandhi.
आज मैं करूंगी इस Lakshadweep से जुड़े नैरेटिव्स का तीन अलग अलग सोर्सेज से पर्दाफाश जो Godi media आपसे छुपाता है।
Modi had drawn attention to how Indian Navy aircraft carrier INS Virat had also been used to ferry family members.
Sonia Gandhi की बायोग्राफी, रिटायर्ड कॉमोडोर के बयान और आईएनएस विराट पर एक पूरी रात बिता चुकी एकमात्र महिला पत्रकार सुजाता आनंदन के आईएनएस विराट के अनुभव, जो किसी भी एंगल से पार्टी और हॉलिडे बिताने जैसा तो बिल्कुल ही नहीं है। परिवार और बच्चों को उस पर ले जाना तो बहुत दूर की बात है। मैंने एक किताब पढ़ी थी साल 2012 में और मुझे अच्छे से याद था कि इसी Lakshadweep विजिट पर उस किताब में भी लिखा हुआ है। जब पढ़ रही थी तब नहीं पता था ये Lakshadweep विजिट कुछ सालों बाद मोदी द्वारा अपना परिवारवाद पर भ्रम फैलाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और 5 साल बाद फिर उस भ्रम को फैलाने में कोई और नहीं बल्कि खुद Godi media काम करेगा। इस किताब का नाम है Sonia Gandhi an extraordinary life an Indian destiny by Rani Singh, और इसमें जो लिखा है उसे आप उस नैरेटिव के साथ तुलना में देखना जो फैलाया जा रहा है। सीधे आ जाएं चैप्टर 12 पर, जिसका नाम है ग्लिम्पसेस ऑफ फ्रीडम। इसकी शुरुआत में ही Sonia Gandhi का वक्तव्य लिखा हुआ है। वो कहती हैं, चूंकि मैं राजीव गांधी के साथ अक्सर सफर करती थी, हमारे बच्चे हम दोनों को ही बहुत कम देख पाते थे और ये इकलौता ऐसा समय था जब राहुल और प्रियंका को अपने पिता के साथ समय बिताने का समय मौका मिलता था। ये इन्होंने लिखा हुआ है। Sonia Gandhi उनके साथ हमेशा चट्टान की तरह खड़ी रहती थी और उनके साथ गांवों, कस्बों, आदिवासी क्षेत्रों तक में भी साथ जाया करती थी, जिससे उन्हें भारत के अलग अलग संस्कृति, पहनावे, खान पान, बोलचाल, गरीबी, लोगों का रहन सहन और मुश्किलें समझ में आती थी। तो ये उन छुट्टियों में से एक था जहां राजीव गांधी, जो देश के प्रधानमंत्री जरूर थे, लेकिन उनका अपना परिवार भी था जिसमें पत्नी और 2 बच्चे थे। परिवार और बच्चों को समय देना भी उनकी जिम्मेदारी थी और पत्नी का साथ में ट्रैवल करना पीएम की पत्नी के अधिकारों का ही एक हिस्सा है। बिल्कुल उसी तरह जैसे अमेरिका के राष्ट्रपति के साथ फर्स्ट लेडी यानी उनकी पत्नी और उनके बच्चों को आप साथ यात्रा करते देखते हैं। सिर्फ अमेरिका ही क्यों, सभी देशों में ये देखा जाता है। जिनका परिवार है वो परिवार के साथ यात्रा करते ही हैं। लेकिन आप देखिए यहां क्या करने की कोशिश होती है। सिर्फ भारत ही है जहां परिवार को एक नकारात्मक नेगेटिव भाव से दिखाने में राजनीतिक दल कामयाब हो पाते हैं और उनके दिखाए भ्रम में बड़ी आसानी से फंसते भी वो लोग हैं जो खुद के परिवार का पेट पालने के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं, यानी आप। खैर, आगे किताब में क्या क्या जरूरी अंश हैं मैं आपको बताती हूं। ये किताब लिखी अंग्रेजी में गई है, इसलिए मैं आपको हिंदी में अनुवाद करके सुनाऊंगी, लेकिन आप इसको पूरा पढ़ सकते हैं स्क्रीन पर। जब भी संभव हो पाता, आधिकारिक कामकाज और मीटिंग्स के बीच गांधी परिवार बेशकीमती पल साथ में बिताने की कोशिश करता था। अचानक एक करिश्माई छुट्टी बिताने का मौका Lakshadweep पर मिला, जहां परिवार को नई टेरिटरी एक्सप्लोर और वाटर स्पोर्ट्स करने का मौका मिला, वो भी एक सुरक्षित माहौल में। अब राजीव गांधी के ऑफिस में ज्वाइंट सेक्रेटरी पद पर कार्यरत थे वजाहत हबीबुल्ला। उनका कहना है कि सोनिया गांधी जो राजीव गांधी के साथ यात्रा जरूर करती थीं, वो उनके लिए हमेशा मिस्ट्री ही बनी रही, जो हमेशा खुद को राजीव गांधी के कामकाज से अलग रखती थीं। वो कभी अकेली बैठी दिख जाती तो कभी कोई किताब पढ़ती नजर आती। उनका राजीव गांधी के स्टाफ से कोई खास लेना देना नहीं रहता था, सिवाय इसके कि अगर वो सब साथ खाना खा रहे हों तो उनका ख्याल रखा जा रहा है या नहीं, ये देखना। शाम को जब राजीव गांधी अपनी टीम से मीटिंग कर रहे होते थे, उस वक्त सोनिया गांधी अपने कमरे में चली जाती थीं। अब यही वजाहत हबीबुल्ला बाद में Lakshadweep के एडमिनिस्ट्रेटर बने, जिस वक्त वो बहुचर्चित Lakshadweep विजिट होने वाला था। हबीबुल्ला अपनी पत्नी शाइला के साथ Lakshadweep पर शिफ्ट हो गए थे। बात है जनवरी 1988 की, जब राजीव गांधी और सोनिया गांधी Lakshadweep गए हुए थे। चूंकि राजीव गांधी एक ऑफिशियल विजिट यानी आधिकारिक यात्रा पर आए हुए थे, इसलिए सोनिया गांधी ने अपना ज्यादातर समय हबीबुल्ला के परिवार के साथ बिताया। ये इस किताब में लिखा है। किताब में लिखा है कि जहां पर ऑफिशियल कामकाज हो रहा था, सोनिया गांधी उस जगह से हमेशा दूर ही रहीं। वजाहत हबीबुल्ला की पत्नी शाइला कहती हैं कि अगर वो ऑफिशियल एरिया में रहती तो लोग उनके आसपास घूम रहे होते और वही वहां पर सेंटर ऑफ अट्रैक्शन भी होती। लेकिन सोनिया गांधी ने लो की यानी लाइमलाइट से दूर रहना पसंद किया और बैक स्टेज ही रही। आगे शाइला बताती हैं कि Lakshadweep में आइलैंड डेवलपमेंट मीटिंग थी और सोनिया गांधी उनके लिए जाहिर सी बात है एक महत्वपूर्ण मेहमान थी। तो शाइला हबीबुल्ला नहीं चाहती थी कि सोनिया के आसपास बहुत शोर शराबा हो, तो शाइला ने अपने बच्चों को अपने कमरे में जाने को कह दिया। वो दून से अभी घर आए हुए थे। लेकिन जब सोनिया गांधी उनके घर पहुंची तो उन्होंने सबसे पहले पूछा कि उनके बच्चे कहाँ हैं। पता चलने पर कि वो अपने कमरों में हैं, सोनिया गांधी ने कहा उन्हें बुलाएं, वो उनसे बात करना चाहती हैं। अब आगे रानी सिंह को शाइला हबीबुल्ला जिस वक्त की बात बताती हैं, तब तक राहुल प्रियंका उन्हें ज्वाइन कर चुके थे। वो दोनों कब आए ये आगे दूसरे सोर्स से आपको बताऊंगी। तो वो बताती हैं कि जब गांधी परिवार द्वीप पर गया, हेलीकॉप्टर वापस मेनलैंड यानी भारत की मुख्य भूमि पर कुछ सामान लाने के लिए जा रहा था। सभी ने राहुल और प्रियंका को कहा कि वो भी साथ चलें और हेलीकॉप्टर की राइड का मजा लें। लेकिन सोनिया गांधी ने हिंदी में दोनों बच्चों को कहा, ऐसे खुद से हेलीकॉप्टर में नहीं जाओगे, अनड्यू एडवांटेज यानी अनुचित लाभ नहीं लेना है। ये इस किताब में लिखा है। शाइला ने कहा कि सोनिया चाहती थी कि उनके बच्चे खुद को ज्यादा महत्वपूर्ण न समझें और वो नहीं चाहती थी कि वो सरकारी तंत्र का दुरुपयोग करें।
शाइला ने आगे रानी सिंह को बताया कि जब इस टूर का आधिकारिक कामकाज सब खत्म हो चुका था, तब जाकर उन्होंने परिवार और दोस्तों के साथ बंगाराम द्वीप पर एक हफ्ता साथ बिताया, जो उस वक्त नया नया एक पर्यटक रिजॉर्ट के रूप में बना था। अब सिक्योरिटी कम से कम होनी थी। इस वक्त सोनिया बीच पर रिलैक्स करती, वहीं राजीव गांधी और Rahul Gandhi पास में ही तिन्नकारा द्वीप तक तैराकी करते थे। परिवार स्कूबा डाइविंग और स्नॉर्कलिंग के लिए गया और सुंदर कोरल रीफ्स देखने को मिले। स्नॉर्कलिंग वो है जो मोदी जी करते हुए पाए गए, जिन तस्वीरों को दिखाकर Godi media स्प्रिंग लगाकर उछल रहा है
Absolutely beautiful photographs from his official visit.
कि wow, so beautiful, so elegant, just looking like a wow.
The pictures, as you can see, are absolutely magnificent. They show a solitary Modi on a beautiful beach, the colors of these untouched tropical islands bursting out of every frame.
Godi media बता रहा है कि मोदी छुट्टी पर नहीं बल्कि द्वीप की मदद करने गए थे, तो उस हिसाब से राजीव गांधी स्नॉर्कलिंग वाली मदद 1988 में ही कराए हैं। आइलैंड डेवलपमेंट की ही तो मीटिंग की अध्यक्षता के लिए गए थे राजीव गांधी। ये क्यों छुपाया जा रहा है आपसे? क्योंकि मोदी से पहले किसी ने कोई विकास ना किया ना सोचा, यही तो नैरेटिव आपको दिखाया जाता रहा है और आप फंस भी जाते हैं। उनका परिवार था इसलिए उन्होंने परिवार के साथ छुट्टियां मनाई, आपका नहीं है तो आपने अकेले ही छुट्टी मना ली। लेकिन जब सेम चीज को एक के लिए हॉलिडे और दूसरे के लिए कामकाज कहकर भ्रमित किया जाएगा और फिर हमारे सामने ये पोर्ट्रे किया जाएगा कि जी 10 साल में मोदी ने एक भी छुट्टी नहीं ली। अब जब छुट्टी पर करने वाली चीजों को ही आप काम कह के दुनिया के सामने परोसते रहें तो फिर उस हिसाब से तो किसी भी कामकाजी आदमी को ऑफिस में छुट्टी की एप्लीकेशन ही नहीं देने पड़े। वो सीधा कह देगा मैं तो Lakshadweep में काम करने जा रहा हूं मोदी जी की तरह, मैं फ्लाइट में डॉक्यूमेंट्स पढ़ लूंगा मोदी जी की तरह, मैं बीच पर वॉक करूंगा द्वीप की मदद करने मोदी जी की तरह। खैर, आगे इसी ट्रिप को एक और नजर से देखिए जो खुद इंडिया टुडे ने आपको कम से कम अपने इस शो में तो नहीं दिखाया। इंडिया टुडे खुद अपनी ही पत्रकार की इंडिया टुडे मैगजीन में छापी खबर तो दिखाता है, क्योंकि उसका हवाला 2019 में नरेंद्र मोदी दे चुके हैं। बहुत बढ़िया पत्रकारिता है ये तो। आज के दौर में इसे बढ़िया तो मैं सिर्फ इसके लिए ही मान लूंगी कि पीएम के एक विजिट पर उस जमाने में एक मैगजीन के किसी पत्रकार में इतनी हिम्मत भी होती थी कि लिख दे। यही इंडिया टुडे मोदी के बारे में ऐसे 5 शब्द भी आज लिखकर दिखा दें, चैलेंज है, मान जाएंगे। खैर, जो अब गोदी बन चुके हैं उनसे क्या ही उम्मीद करें। लेकिन यह बात सिर्फ यह है कि जिस इंडिया टुडे ने अपनी उस वक्त की पत्रकार की खबर को 2024 में बड़े लंबे चौड़े प्रवचन के साथ दिखाया है, उसी इंडिया टुडे की क्या मजबूरी थी कि अपने ही इंडिया टुडे नाम के इस चैनल के आज के पत्रकार की 2019 में छपी इस खबर को दिखाना जरूरी नहीं समझा।
एंकर ने आईएनएस विराट का जिक्र तो किया, लेकिन फिर अपनी ही इस खबर का यह वर्जन क्यों नहीं दिखाया? क्या आपको यानी दर्शकों को अधूरी बातें बताकर भ्रमित करना ही इनका मकसद अब रह गया है? इंडिया टुडे के ही पत्रकार पंकज खेलकर की इस स्टोरी का जिक्र क्यों नहीं, जिसे खुद इंडिया टुडे ने छापा भी पर चैनल पर उसका जिक्र तक नहीं किया? यह पक्ष क्यों नहीं दिखाया जिसमें उन रिटायर्ड नेवी ऑफिसर का बयान है जिन्होंने राजीव गांधी का Lakshadweep का वो पूरा ट्रिप प्लान किया था? वो साफ कहते हैं राजीव गांधी ने आईएनएस विराट का दुरुपयोग नहीं किया था। 2019 में मोदी ने बयान दिया था कि राजीव गांधी ने आईएनएस विराट को अपनी पर्सनल टैक्सी की तरह इस्तेमाल किया था।
Congress के सबसे बड़े इस नामदार परिवार ने देश की आन बान शान आईएनएस विराट, जो हमारा समुद्री युद्ध जहाज है, आईएनएस विराट का अपने पर्सनल टैक्सी की तरह इस्तेमाल किया था।
उस वक्त की, यानी वो 1988 के वक्त की वो खबरें आप देखेंगे तो ये खबर का आधार तब भी बीजेपी के आरोपों से ही शुरू हुआ था। ये देखिए, पढ़िए आप। पत्रकारिता तब विपक्ष के आरोपों को आधार बनाकर बड़ी बड़ी खबरें करने में विश्वास रखती थी, और जब आज वही काम किया जाता है तो सबको देश विरोधी, चीनी दलाल, पाकिस्तान परस्त बोल दिया जाता है। तो आरोप फिर लगाया जा रहा है कि राजीव गांधी और उनके परिवार ने आईएनएस विराट का अपने हॉलिडे के लिए दुरुपयोग किया। अब जरा सुनिए रिटायर्ड कॉमोडोर अजय चिटनिस क्या कहते हैं। अजय चिटनिस राजीव गांधी के Lakshadweep ट्रिप की प्लानिंग में शामिल थे। इंडिया टुडे से ही बात करते हुए अजय चिटनिस ने इन दावों का खंडन किया। चिटनिस ने कहा कि 1987 के अंत में राजीव गांधी और उनकी पत्नी सोनिया गांधी आईएनएस विराट में सवार होकर तिरुवनंतपुरम से Lakshadweep आए थे। वो बताते हैं कि राजीव गांधी तिरुवनंतपुरम, जिसे अब त्रिवेंद्रम कहते हैं, वहां राष्ट्रीय खेलों की क्लोजिंग सेरेमनी अटेंड करने गए हुए थे और वो Lakshadweep गए थे आइलैंड डेवलपमेंट अथॉरिटी मीटिंग लेने। देखिए, यही जानकारी इस किताब के हवाले से मैं आपको पहले बता चुकी हूं। आईएनएस विराट जो कि एक एयरक्राफ्ट कैरियर था, उस पर राजीव गांधी और सोनिया गांधी हेलीकॉप्टर से आए और अगले दिन बंगाराम द्वीप पर उतरे। इसी द्वीप पर फैमिली टाइम बिताने का जिक्र मैं ऊपर किताब के हवाले से कर चुकी हूं। अब यहां एक बड़ी जानकारी चिटनिस देते हैं जो आपको मोदी, उनकी टीम, भक्त मंडली और Godi media नहीं बताना चाहता, लेकिन ये छोटी छोटी जानकारी ही कैसे बड़ी हो सकती है ये आपको आगे पता चलेगा। चिटनिस कहते हैं कि राजीव गांधी और सोनिया गांधी के अलावा आईएनएस विराट पर उनके परिवार या दोस्तों में से और कोई भी नहीं था। वो आगे एक और मुख्य जानकारी देते हैं जो आपसे छुपाई जाती है, वो ये कि पीएम के तौर पर राजीव गांधी को पूरा अधिकार था कि वो अपनी पत्नी के साथ आईएनएस विराट पर बैठ सकें।
Retired navy officer Ajay Chitnis बताते हैं कि उनके बच्चे और दूसरे परिवार के लोगों ने उन्हें सीधा बंगाराम द्वीप पर ज्वाइन किया, वो भी तब जब वो सभी आधिकारिक बैठकें खत्म कर चुके थे और अब उनका परिवार के साथ समय बिताने का मौका था। अजय चिटनिस ने इन आरोपों को भी खारिज किया जहां ये भ्रम फैलाया जाता है कि भारतीय नौसेना के हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल हुआ राजीव गांधी के मेहमान और वेकेशंस के लिए रिफ्रेशमेंट्स लाने को। चिटनिस ने कहा, इन सब कामों के लिए सिविलियन यानी आम आदमी के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले हेलीकॉप्टर इस्तेमाल में लाए गए। वहीं आगे अजय चिटनिस राजीव गांधी के उस ट्रिप की तुलना नरेंद्र मोदी के सियाचिन के दौरे से करके गहरी बात कहते हैं। जैसे मोदी सियाचिन पर भारतीय सेना के अफसर और जवानों के साथ खाना खाते नजर आए थे, उसी तरह राजीव गांधी भी आईएनएस विराट, जो उसी साल नौसेना में कमीशन हुआ था, उस पर सवार हुए और आईएनएस विराट पर पोस्टेड भारतीय नौसैनिकों के साथ खाना खा रहे थे। तो कुछ समझ आया? ऐसी सही तुलना करने का जिगरा है क्या इस Godi media में? नहीं। मोदी करें तो वाह वाह, राजीव गांधी ने इतने साल पहले किया तो how dare he. INS Virat की वो खबर दिखाने में कुछ गलत नहीं जिसमें सवाल उठाया गया कि क्या राजीव गांधी ने सरकारी तंत्र का दुरुपयोग किया। ये वाजिब सवाल होते रहने चाहिए, पर गलत है उस सवाल के जवाब में अपनी इच्छा अनुसार जवाब थोपना और वो पक्ष कतई ना दिखाना जो तथ्यों के साथ एक कहानी का दूसरा पहलू भी आपको दिखाता है। और जिस आईएनएस विराट को वेकेशन के लिए पर्सनल टैक्सी बोल रहे हैं मोदी, दरअसल जताना चाह रहे हैं कि कितना आलीशान, भव्य और स्मूथ राइड ले रहे थे राजीव गांधी। उन्हें जवाब देने के लिए ये आर्टिकल ही काफी है। वायर सर्विस यूएनआई की पत्रकार सुजाता आनंदन बताती हैं कि इंदिरा गांधी और Sonia Gandhi के बाद वो पहली महिला हैं जो आईएनएस विराट पर सवार हो चुकी हैं। और भ्रम फैलाने वालों की जानकारी के लिए बता दूं, ये कोई वेकेशन राइड वाली राइड तो बिल्कुल ही नहीं थी। ये है उनके आर्टिकल की हेडलाइन। तो आखिर क्यों नहीं है वो इस तरह की राइड, ये सुनिए और अपने कान खोलकर सुनिए। 1992 में उस वक्त के पीएम पीवी नरसिम्हा राव के लिए आईएनएस विराट का फ्लीट रिव्यू करना था। महिला होने की वजह से सुजाता को डिफेंस पीआरओ ने मना कर दिया था। जब पूछा गया तो पीआरओ ने कहा, वॉरशिप महिलाओं के लिए नहीं होते, इसलिए किसी पुरुष को भेजे। सुजाता के चीफ रिपोर्टर ने यह बदलाव करने से साफ मना कर दिया। उस जमाने में सिर्फ दो ही न्यूज सर्विस होती थी और उनमें से एक का ना होना शायद अफोर्ड नहीं कर सकते थे। तो सुजाता के शब्दों में पीआरओ ने उन्हें ऐसे डराने की कोशिश की ताकि वो खुद ही उस पर जाने से मना कर दें। उन्होंने कहा, आप ही एकमात्र महिला होंगी वॉरशिप पे और हम आपकी सुरक्षा की गारंटी नहीं ले पाएंगे। तो सुजाता ने जवाब दिया, अगर ऐसा है तो हमें आप दुश्मनों से सुरक्षित रख पाएंगे, हम आप पर कैसे विश्वास कर लें? तो अपना स्टेटमेंट थोड़ा सा रिट्रैक्ट करते हुए पीआरओ ने बताना शुरू किया कि वहां कोई निजी टॉयलेट और बाथरूम भी नहीं है। पुरुष तो बाकी सेलर्स के साथ शेयर कर लेंगे, आप उसमें कैसे जा पाएंगी? जिसके जवाब में सुजाता ने कहा, तो मैं 2 दिन तक नहीं नहाऊंगी और कम से कम खाऊंगी पीऊंगी ताकि टॉयलेट तब तक ना जाना पड़े जब तक कि मैं शिप से उतर ना जाऊं। अब आगे उन्होंने कहा कि अलग से सोने की भी जगह नहीं है वहां। सुजाता ने जवाब दिया कि वो डेक पर रात भर बैठकर पढ़ती रहेंगी। अब इसी तरह से सवाल जवाब के सिलसिले चलते रहे। हार ना मानने वाले इन जवाबों के बाद जैसे तैसे सुजाता खुश थी कि उन्हें वॉरशिप पर जाने का मौका मिल गया, लेकिन वो कोई वेकेशन स्पॉट नहीं होने वाला, इस बात का अंदाजा उन्हें तभी हो गया था जैसे ही वो हेलीकॉप्टर से विराट पर उतरी। वो बताती हैं उन्होंने वहीं पर खाना खाया जहां राजीव गांधी को खिलाया गया, पर वो किसी क्रूज की तरह नहीं था, किसी पार्टी की तरह तो बिल्कुल भी नहीं। कभी ना खत्म होने वाली गलियों, पैसेजेस से निकलना पड़ता है और डेक से ऊपर नीचे सीढ़ियों से चढ़ते उतरते रहना पड़ता रहता है। चारों ओर इतना मेटल और इतनी गर्मी होती है। तो अगर किसी को लगता है कि ये किसी टाइटैनिक की तरह बड़े बड़े झूमरों वाला शिप था तो वो अपने दिमाग से ये सब ख्याल ही निकाल दे। आगे सुजाता बताती हैं कि आईएनएस विराट पर कभी किसी ने इंदिरा गांधी, राजीव गांधी और Sonia Gandhi के अलावा और किसी के कभी होने का या आने का जिक्र ही नहीं किया और उसमें भी इंदिरा गांधी और राजीव गांधी के विजिट ऑफिशियल ही बताए गए। सुजाता ने लिखा कि वो आईएनएस विराट पर बिताई अपनी वो रात लगभग भूल ही चुकी थी, जब तक कि 30 साल बाद नरेंद्र मोदी ने उस पर छुट्टी मनाने और पार्टी करने का जिक्र नहीं किया। सुजाता आनंदन का कहना है कि वो अपने निजी अनुभव से ये तो दावा कर ही सकती हैं कि आईएनएस विराट कोई क्रूज शिप नहीं था जिस पर आप अपने पूरे परिवार को ले जाना भी चाहो। जो भी ऐसा सोचता है कि उस पर पार्टी की जा सकती होगी, वो सही मायनों में कभी किसी वॉरशिप पर गया ही नहीं है, या फिर सिर्फ ऐसे ख्याली पुलाव आपके दिमाग में पकवा रहा है। तो क्या आपको समझ आया कि एक पूरी प्रोपेगेंडा मशीनरी जानबूझकर एक तरफा बात बताती है क्योंकि वो नहीं चाहती आप कभी सच जान पाओ। सच जानने का साधन सिर्फ एक है, पढ़ते रहना, रिसर्च करना। पर आज की 1 मिनट की रील्स की दुनिया में किसी के पास शायद ना वक्त है और ना दिलचस्पी पढ़ने में। पत्रकारों ने भी सच लिखना और दिखाना बंद सा ही कर दिया है। जो लिखते हैं भी वो भी क्या करें, आप पढ़ते जो नहीं है। अगली बार जब कभी वेकेशन पर आप किसी भी द्वीप जाएं तो एडवेंचर स्पोर्ट्स में स्नॉर्कलिंग करते हुए खुद पर गर्व सा महसूस करना। अरे भाई, अनजाने में ही सही द्वीप की मदद जो कर रहे होंगे आप लोग, करके देखना, you will thank me later. एकदम पीएम टाइप फील कराने के लिए। सत्यमेव जयते।